गाड़ी में ले जाकर महिला के साथ रेप की वारदात को दिया अंजाम। युवक ने गाड़ी में ले जाकर महिला के साथ किया दुष्कर्म। कपड़े दिलाने के लिए महिला को फोन से बुलाया। पटियाली नगर में आरोपी की है कपड़े की दुकान। दुष्कर्म के बाद महिला को सड़क पर छोड़ फरार हुआ आरोपी। रेप पीड़िता को 24 घंटे से टहला रही है पुलिस। मामले को लगातार दबाने का प्रयास करती रही है पुलिस। पीड़िता का कहना है, घटना के 24 घंटे बाद भी पुलिस ने नहीं दर्ज किया है मामला। मीडिया में मामला आने के बाद हरकत में आई पुलिस। कासगंज की पटियाली कोतवाली क्षेत्र का है मामला।
कि दुकान पर आ जाओ कपड़े वपड़े लेने के तो मैं कल कपड़े वपड़े लेने गई थी। फिर वहाँ से मैं चले आई तो उन्हें रास्ते में गाड़ी लेके आया, गाड़ी में डाल के फिर वो मुझे ले गया।
इस इस लड़के को कितने दिन पहले से जानते हैं?
एक डेढ़ महीना हो गया।
क्या बार इसकी दुकान पे आई हैं?
दो बार।
टेलीफोन से भी बात होती थी इससे क्या?
हाँ फ़ोन से बात बात हुई थी।
ये किस समय की घटना है ये?
कल की।
एक महिला जो एटा की रहने वाली है, ने थाने में आकर आज तहरीर दी कि कल मैं पटियाली मार्केट करने आई थी। कोई कामरान अहमद है जिनकी दुकान है, उससे मैंने सामान ख़रीदा और ये भी पता चला है इन्हीं के द्वारा कि ये पूर्व परिचित है उनकी, पहले से एक दूसरे का नंबर है इनके पास और वार्तालाप करते रहते हैं। शाम को नौ बजे के करीब मैं पटियाली चौराहे पर खड़ी थी एटा जाने के लिए, तो गाड़ी लेकर आए और मुझे बिठा लिया और दूर जाकर एक कमरा कहीं बता रही है बना हुआ है, उससे पहले मुझे कोल्ड ड्रिंक पिलाई और मेरे साथ गलत काम किया। तहरीर दी गई है, सीसीटीवी फुटेज निकलवा रहे हैं, अपराध पंजीकृत कर शीघ्र गिरफ्तारी की जाएगी।